गुड आफ्टेनून टियर स्टूडेंट्स हिंदी की कक्षा में हम आज पहले स्वरों को दोराएंगे हिंदी वर्ण माला में जो हमारे स्वर हैं उनको हम दोराएंगे तो आईए आपने मैम के साथ बोलिए अ से अनार आ से आम इ से इमली बड़ी से एक छोटा उसे उल्लू बड़ा उसे उन री से रिशी ए से एडी आ से एनक ओ से ओकली आउ से आउरत आं से अंगूर अनह खाली कल हमने ओसे ओकली लिखने का अभ्यास किया था आज हम नेक्स स्वर लेंगे और वो स्वर है अउ अउसे औशदी अउसे औवरत अउसे औजार अब आप देखिए अउ हम कैसे लिखेंगे सबसे पहले हम कर्वस बनाएंगे यहां पर स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे इसको जॉइन करेंगे टू स्टैंडिंग लाइन्स को हम जॉइन करेंगे उपर स्लीपिंग लाइन बनाएंगे और सेकिंड लाइन से हम दो मात्रा लगाएंगे अउ की मात्रा अउसे औवरत अउसे औशदी औशदी मिन्स मैडसन अउसे औजार औजार कौन यूज करता है मैकनिक यूज करते हैं ठीक है अब हम अउ लिखने का अभ्यास अपनी कॉपी में करेंगे सबसे पहले हम फोर डॉट्स लगाएंगे वान टू त्री फोर जैसे हमने उसी ओखली के लिए लगाए थे उसी तरह से हम फाइफ लाइन्स में यहाँ पर फोर डॉट्स लगाएंगे ब्लैक लाइन्स पर यहाँ पर हम कर्व्स बनाएंगे छोटा वो बनाया है अब हम इसमें स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे इसे जॉइन करेंगे सेकंड स्टैंडिंग लाइन से दो मात्रा उपर लगेगी और यहाँ पर स्लीपिंग लाइन बनेगे अउसे और रत कव्स बनाएंगे स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे जॉइन सेकंड लाइन से उपर आउग की मात्रा लगा के यहाँ पर स्लीपिंग लाइन बनाएंगे कव्स बनाएंगे टू स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे जॉइन करेंगे और यहाँ पे दो मात्रा pink line से just नीचे second line से दो मात्रा लगेंगे औकी मात्रा आप वो लिए औसी और शधी sleeping line, standing line बनाएंगे curves के बाद second line से एक मात्रा और यह दूसरी मात्रा और यहाँ पे skipping लाइन बनाएंगे आउसे और जार करवस बनाएंगे टू स्टैंडिंग लाइन्स जोईन करिये सेकेंड लाइन से दू मात्रा लगाएं और उपर स्लीपिंग लाइन बनाएंगे आउसे और शधी बूल बूल के लिखेंगे करवस बनाएंगे आउसे डू गैगी और स्लीपिंग लाइन बनेगे आउसे और जार करवस बनाएंगे स्तैंडिंग लाइन जॉइन दू मात्रा लगाएंगे आउसे टू स्लीपिंग लाइन बनेगे आउसे औरत standing line बढ़ाएंगे कव बनाके joint करेंगे second line से दो मात्रा लगाएंगे और यहाँ पे sleeping line आउसे और शथी सब बच्चे बोल बोल के लिखेंगे और अपनी पैंसल धेरी धेरे चलाएंगे राइटिक सुन्दर सुन्दर लिखेंगे आउसे और शथी कव बनाएंगे standing line two standing line join second line से pink line की जर्स नीचे ही आनी चे ये दू मात्रा और sleeping line आउसे और जार आउसे औरत आउसे और शथी आप भी सब बच्चे अपनी फाइफ लाइन की कॉपीज में आउसे और अउरत लिखने का अभ्यास करेंगे और अपने मैम को अपने वीडियोज लिखते वे आपकी वीडियोज हमें सेंट करेंगे धन्यवाद और घजसे और शपकीज लिखते और शवाद